नमस्कार दोस्तों, गोल्डन रोस चैनल में आपका दिल से स्वागत है, जिस दूसरे तरीके से हमें कंडिशन किया जाता है, वे हैं मौडलिंग, अनुसरन, जब हम बड़े हो रहे थे, तो हमारे माता पिता पैसों के मामले में कैसे थे, वे चतुर निवे सकते या जोखिम लेने वाले थे, उनके पास पैसा ठीका रहता था, या फिर पैसे के मामले में हमेशा उतार चड़ाब का सिलसला चलता रहता था, यह जानकारी मैत्पूर्ण क्यों है, सायद इसलिए कि एक कहावत है, बंदर जैसा देखते हैं, वैसा ही करते हैं, इंसान भी ज़्यादा प करना चाहतें, लेकिन पुरानी कहवत है, जिसमें सच्छाई है, कि सेव पेड से ज़्यादा दूर नहीं गिरता है, इससे मुझे एक औरत की कहानी याद आती है, जो दिनर के लिए हैम पकाते समय उसके दोनों सिरे काट देती थी, एक दिन हैरानी से उसके पती ने उससे प उसके घर पर थी, तो उससे पूछा, तो उसने कहा कि उसकी मा भी ऐसा करती थी, तो फिर यह सुनकर दोनों ने उसकी नानी को फोन पर पूछा कि वह हैम के सिरे दोनों और से क्यों काटती थी, नानी का जवाब था क्योंकि मेरी कडाई बहुत छोटी थी, सबक यह है कि आम तोर पर हम धनके छेत्र में अपने माता या पिता या दोनों के तालमेल के अनुरूप होते हैं हो सकता है आपके पास दुनिया का सारा ज्यान और योगता हो लेकिन आपका बिल्यूप्रेंट सफलता के लिए निरधारित नहीं है तो आप बित्य दिश्टी से ऐसफल ही रहेंगे कुछ लोग पागलों की तरह खर्च करते हैं क्योंकि पैसा कभी भी डूप सकता है इसलिए जब तक इसका आनंद लेने का मौका हो तब तक ले लो बाकी लोग इसके उल्टे रास्ते पर जाते हैं वे अपने पैसों को दातों से पकड़ कर रखते हैं और मुश्किल समय के लिए बचाते हैं बुद्धीमानी की सला यह है कि मुश्किल समय के लिए बचत करने का विचार अच्छा तो लगता है लेकिन यह जान लें कि इससे बड़ी समस्याइं भी उत्पन हो सकती हैं इरादे की सक्ति के शिद्दान्त के अनुसार अगर आप मुश्किल समय के लिए पैसा बचा रहे हैं तो आपको क्या मिलेगा मुश्किल समय इसलिए ऐसा करना छोड़ दें इसके बजाए खोसाल समय के लिए पैसा जोड़ने पर ध्यान केंद्रित करें या उस समय के लिए पैसे जोड़ें जब आप अपनी आर्थिक स्वतनता जीत लेंगे फिर रादे की नियम की अनुसार आपको ठीक वही चीज मिलेगी पैसा कमाने या सफलता पाने का आपका कारण या प्रेरणा दिहद महत्पूर है अगर पैसे या सफलता की प्रेरणा की जड़ नकारात्मक है जैसे डर, गुस्सा या खुद को साबित करने की जरूरत तो पैसा आपको कभी सुकी नहीं बना सकता क्योंकि आप इन में से किसी भी मुद्दे को पैसे से नहीं सुल जा सकते उधारण के लिए लोग सुरक्षा को तो महत्प देते हैं लेकिन सुरक्षा और डर एक ही चीज से प्रेरित होते हैं सुरक्षा की चाहा ऐस सुरक्षा से उत्पन होती है जिसका आधार डर है तो क्या जादा पैसों से डर चला जाएगा कास ऐसा होता लेकिन ऐसा बिलकुल भी नहीं होता है समस्या की जड़ तो डर है डर सिर्फ समस्या नहीं है यह तो एक आदत है इसलिए जादा पैसा कमा ले के बाद भी हमारे डर का सिर्फ प्रिकार बदलता है कड़की के दौर में हमें सबसे ज्यादा डर यह लगता है कि हम कभी सफल नहीं हो पाएंगे और हमारे पास पर्यापत पैसा नहीं रहेगा सफलोने पर हमारा डर बदल कर यह हो जाता है कि अगर मेरी कमाई गई सारी दौलत चली गई तो क्या होगा हर व्यक्ति की निगा मेरी दौलत पर है जब तक हम मुद्दे की जड़ तक नहीं पहुंचते हैं और उस डर को खत्म नहीं करते हैं तब तक चाहे कितना भी पैसा आजाए कोई फाइदा नहीं होगा कई लोगों को वित्य सपलता पानी की प्यर्णा खुद को परियाब्त अच्छा शाबित करने की चाहा से मिलती है लेकिन फिलाल बस इतना समझ लें कि डेड़ सारी दौलत भी आपको परियाब्त अच्छा शाबित नहीं कर सकती पैसे आपको वह नहीं बना सकते जो आप प प्रतिबिम्ब है अगर आपको यकीन है कि आपके पास परियाप्त नहीं है तो आप इस विश्वास को सही साबित करते होए उस वास्तविक्ता को उत्पन कर लेंगे जिसमें आपके पास परियाप्त नहीं होगा दूसरी ओर अगर आप यकीन करते हैं कि आपके पास परियाप्त है तो आप इस विश्वास को सही साबित करते होए प्रचुर्ता उत्पन कर लेंगे और यह आपकी सुवाविक जीवन सेली बन जाएगी मॉडलिंग अनुसरण परिवर्तन के नियम एक वार फिर से देखें नमबर एक जाग रोकता धन दौलत के मामले में अपने माता पिता की आदतों के बारे में विचार करें लिख लें कि आप किस तरह उनसे किस के अनुरूप या विप्रीत हो सकते हैं दोसरा समझ अपने वित्य जीवन पर इससे पढ़ने वाले प्रभाव को लिख लें तीसरा एलगाव क्या आप देख सकते हैं कि यह जीवन सेली आपने सिर्फ सीखी है और यह आपका सच्चा सरूप नहीं है क्या आप देख सकते हैं कि आपके पास इसी पल बदल जाने का विकल्ब मौजूद है गोशना दिल पर हाथ रख कर कहें पैसे के छेत्र में मैं उनका अंसर कर रहा था अब मैं अपना रास्ता खुद चुनता हूँ अपने सिर को चुकर कहें मेरे पास मिलिनेर मस्तिक्स है दोस्तों अगर आपको यह हमारा वीडियो अच्छा लगा तो इसे सेर और लाइक करें और हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद